Hi friends, welcome to my channel Cook With Upasna. आज मैं आप लोगों के लेके आई हूँ आलू दम दही बड़ा। आपने तो बहुत बार है टिक्की चाट, पापड़ी चाट, दही बड़ा खाया होगा। क्या आपने कभी खाया है आलू दम दही बड़ा? ये उड़ीसा की बहुत ही फेमस रेसिपी है। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलो फिर बनाते हैं। सबसे पहले हम दही बड़ा बना लेंगे। उसके लिए एक कप बिना छिलका वाला उड़द दाल लेना है। इसे अच्छे से धो के पाँच से छः घंटे के लिए भिगो के छोड़ देना है। जब ये भीग जाए तब इसे हमें पीस लेना है। अब देखिए हमने दाल को पीस लिया है। पीसते टाइम हमने तीन से चार चम्मच पानी का यूज़ किया है। यदि आप पानी नहीं देंगे तो ये दाल अच्छे से पिसाएगा नहीं। अब इसे फेंटना है। अब इस दाल को हमें तब तक फेंटना है जब तक पूरे अच्छे से हल्का ना हो जाए और पूरा फ्लफी ना हो जाए। यदि आप कम फेंटेंगे तो ये बड़ा आपका सॉफ्ट नहीं बनेगा, पूरा हार्ड बन जाएगा। अब देखिए ये हमने दाल को पूरा अच्छी तरह से फेंट लिया है, पूरा फ्लफी भी हो गया है और साइज़ में आप देख सकते हैं डबल भी हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच सौंफ। सौंफ से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है बड़ा में। आधी छोटी चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक। अदरक को पीस के नहीं डालना है, काट के डालना है। और एक हरी मिर्ची बारीक कटा हुआ। हरी मिर्ची पूरी तरह ऑप्शनल है। अब इसमें डालेंगे वन पिंच मीठा सोडा, जिसे खाने का सोडा भी बोलते हैं, और डाल के अच्छे से मिक्स कर देना है हमें। मीठा सोडा इसलिए डालना है कि बड़ा बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनता है। जब आप पानी में डालेंगे तो पूरा अंदर तक पानी एब्जॉर्ब कर जाएगा। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें। और जब भी आप बड़ा बनाएंगे तब आप सौंफ और अदरक ज़रूर डालें, इसे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। अब देखिए मिक्स हो गया है। अब हम बड़ा बना लेंगे। दही बड़ा बनाने से पहले ही हम एक पानी बनाएंगे। दही बड़ा तल के इसी पानी में हमें डालना है। उसके लिए एक गिलास पानी लेंगे, नॉर्मल पानी लेना है और उसमें हम चार चम्मच दही डालेंगे। आप कोई सा भी दही डाल सकते हैं, खट्टी भी दही चलेगी या मीठी है वो भी चलेगी, सिर्फ चीनी नहीं डालना है। अब इसमें हम नमक डालेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और दही बड़ा तल के इसी में ही डालेंगे। बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनता है इस तरह से। आप इस तरीके से एक बार बना के ज़रूर ट्राई करें। अब देखिए मिक्स हो गया है। अब हम बड़ा को तल के इसमें डाल देंगे। अब हम एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। जब तेल गरम हो जाएगा तो गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और छोटे छोटे साइज़ का हमें बड़ा तलना है, बहुत बड़े साइज़ का नहीं। इस तरह से हाथ में पानी लगाते जाएंगे और थोड़ा थोड़ा पिट्ठी लेते जाएंगे और इस तरह से हाथ से प्रेस करके तेल में डालते जाएंगे। इसी तरह हम बड़े को तल लेंगे।
अब देखिए हमने गोल्डन होने तक बड़े को तल लिया है। अब इस बड़े को ये दही वाला पानी में हमें डाल देना है और इस तरह से मिक्स कर देना है। ये दही वाला पानी में डालने से ये बड़ा थोड़ा सा खट्टा हो जाता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब इसे ढक के आधा घंटा के लिए छोड़ देंगे कि दही बड़ा के अंदर इसका पूरा पानी चला जाए। अब हमें एक हरी चटनी पीसना है। उसके लिए थोड़ा सा धनिया पत्ती, थोड़ा सा पुदीना पत्ता, एक हरी मिर्ची, एक टुकड़ा अदरक का और दो कली लहसुन और नमक डाल के हमें इसे पीस लेना है। अब हमें पीला मटर का छोला बनाना है, एकदम सिंपल तरीके से बनाना है। कुकर में मटर को सबसे पहले पाँच से छः घंटे के लिए भिगो के रख देना है। जब ये भीग जाए तब कुकर में नमक, हल्दी और टमाटर डाल के इसे दो सीटी तक उबाल लेना है कि अच्छे से ये सॉफ्ट होके उबल जाए। अब हम दही बड़े की जान आलू दम बना लेंगे। उसके लिए एक पैन गरम करेंगे, उसमें थोड़ा सा सरसों का तेल डालेंगे। आप चाहें तो कोई सा भी तेल ले सकते हैं। और जब तेल गरम हो जाए तो आधी छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे। और जब जीरा चिटक जाए तब इसमें हम दो प्याज कटा हुआ डाल देंगे। हमें प्याज को काट के ही डालना है, पीस के नहीं लेना है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसे हमें तब तक भूनना है जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए। हमें इसे गोल्डन नहीं भूनना है प्याज को। अब देखिए हमें इस स्टेज तक प्याज को भूनना है। अब जब ये प्याज अच्छे से अब इतना भुन गया है, अब इसमें हम दो उबला हुआ आलू काट के डाल देंगे। बड़े बड़े पीस में डालना है आलू कि हमें पता चले कि आलू है। अब इसे, अब इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है और प्याज के साथ हमें आलू को भी पाँच मिनट तक भूनना है। आलू जब अच्छे से भुन जाएगा तभी हम इसमें मसाला डालेंगे, क्योंकि आलू जब तक अच्छे से भुनेगा नहीं तब तक आलू दम में उतना टेस्ट नहीं आएगा। अब आलू भुन गया है बहुत ही अच्छी तरह से। अब इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे भी अच्छे से भून लेना है और लहसुन की क्वांटिटी हमें कम रखना है इसमें। अब लहसुन अच्छे से भुन गया है। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, सब्जी मसाला मीन्स, और दो चम्मच टमाटर प्यूरी। टमाटर प्यूरी की रेसिपी ऑलरेडी मैं पहले शेयर कर चुकी हूँ, आप जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। अब इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे भी दो मिनट के लिए भून लेंगे। अब ये आलू मसाला अच्छी तरह से भुन गया है। अब इसमें हम पानी डालेंगे। ये उबली हुई आलू की नॉर्मल सब्जी है जो डेली यूज़ में हम लोग बनाते हैं, बस उसी पैटर्न में इसे हमें बनाना है। अब इसे उबलने के लिए पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। अब ये आलू दम रेडी है, लेकिन बिना गरम मसाले के ये आलू दम अधूरी है। अब इसमें गरम मसाला आधी छोटी चम्मच डाल के मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे।
अभी हरी चटनी पीस के रेडी हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच काला नमक, थोड़ा सा नींबू। इस चटनी में काला नमक डालें, काला नमक से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है चटनी में। अब एक चम्मच बारीक कटा हुआ प्याज और इस चटनी को पतला बनाएंगे, इसलिए इसमें पानी डाल के मिक्स कर लेंगे। अब ये चटनी हो गया रेडी। इसमें इमली का चटनी लेना है, इमली को भिगो देना है, उसमें पानी डाल के इसका पल्प निकाल देना है। बस ये इमली का चटनी रेडी हो गया है। इसमें मीठा चटनी नहीं लगेगा, खट्टा चटनी लगेगा। तो चलो सब चीज़ रेडी हो गया, बड़ा, आलू दम, छोला। अब हम आलू दम दही बड़ा बना लेते हैं। हमें बनाना किस तरह से आप देख सकते हैं। इस तरह से सबसे पहले हमें बड़ा को लेना है और हाथ से इस तरह से चूर देना है। अब इसमें हम वो दही वाला पानी डालना है। खट्टा खट्टा बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसमें। अब इसमें हम डालेंगे आलू दम दो चम्मच। ये उड़ीसा की बहुत ही फेमस रेसिपी है, ये स्ट्रीट फूड है, उड़ीसा में बहुत ही ज़्यादा चलता है। अब इसमें हम डालेंगे मटर का छोला। अब इसमें डालेंगे ग्रीन चटनी। ग्रीन चटनी हमेशा इस तरह से पतला करके डालें, इसे देखेंगे कि कितना ज़्यादा टेस्ट आता है। और एक चम्मच इमली का खटाई। अब इस चाट में हम सारे मसाले को डालेंगे। आधी छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच काला नमक। आपने तो बहुत बार टिक्किया चाट खाया होगा, दही बड़ा खाया होगा, क्या कभी आपने इस तरह से खाया है चाट? तो इस होली में आप इस तरह से बना के देखें, देखेंगे कितना ज़्यादा टेस्टी लगता है। और आधी छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती, आप ग्रीन मिर्ची भी डाल सकते हैं। अब ये रेडी हो गया है चाट। अब ये खट्टी तीखी चटपटी आलू दम दही बड़ा रेडी है। आप इस तरह से अपने मेहमानों को खिलाएं, आप देखेंगे तारीफ़ करते मेहमान थकेंगे नहीं। आप इस तरह से एक बार ज़रूर बना के ट्राई करें। दोस्तों अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।